श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि करवा चौथ आने वाला है और करवा चौथ को लेकर माताओं बहनों की सबसे ज़रूरी जो चीज़ होती है वो होती है करवा चौथ की पूजा विधि। क्योंकि दोस्तों करवा चौथ के दिन एक पूजा भी होती है जो कि घर ही में माताएं बहनें करती हैं। कुछ माताएं बहनें अकेले करती हैं तो कुछ माताएं बहनें अपनी सखियों के साथ, अपनी जो भी आस पड़ोसन के साथ जो है यहाँ पर ये पूजा को करती हैं, है ना। तो भाई इस वीडियो में हम आप लोगों को करवा चौथ की पूरी पूजा विधि समझाने वाले हैं। जो भी माताएं बहनें ऐसी हैं जो कि पहली बार करवा चौथ का व्रत रख रही हैं उनको ये पूजा विधि ज़रूर सुननी चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में हम आप लोगों को बहुत ही आसान शब्दों में, बहुत ही सरल शब्दों में इस पूजा विधि को समझाने वाले हैं। और जो माताएं बहनें पहले से इस पूजा विधि को जानती हैं वो भी एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखें, पूजा विधि ज़रूर समझें, ताकि अगर उनसे कोई गलती भी हो रही होगी तो उनकी वह गलती इस पूजा विधि से जुड़ी हुई सुधर जाएगी। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि आप लोगों को करवा चौथ की पूजा कैसे करना है, इसके क्या नियम है और आपको पूजा विधि के नियम क्या है। देखिए सबसे पहली चीज़ हम आप लोगों को बता देते हैं कि करवा चौथ के दिन जो आप लोगों को ये वाली पूजा करनी है, इस पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है। देखिए कई जगहों पर यह पूजा सुबह भी होती है और कई जगहों पर यह पूजा शाम के समय होती है। तो हम आप लोगों को शाम के समय का जो शुभ मुहूर्त है पूजा करने का वो बता देते हैं। इस समय के बीच में आप लोगों को पूजा करनी है और पूजा करने के बाद फिर चंद्रमा निकलता है, तो चंद्रमा की जैसे आप लोग पूजा करते हो वैसे ही आप लोगों को यहाँ पर करना है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ दोस्तों करवा चौथ के दिन जो पूजा करने का शुभ मुहूर्त है वो आप लोग जान लीजिए। उसके बाद हम लोग इसकी पूरा पूजा विधि यहाँ पर बहुत ही सरल शब्दों में समझने वाले हैं। देखिए इस दिन जो पूजा करने का शुभ मुहूर्त है वो शाम के पाँच बजकर छियालीस मिनट से लेकर शाम को सात बजकर नौ मिनट तक है। तो इस बीच में आप लोगों को ये पूजन करनी है जो कि करवा चौथ के दिन चांद निकलने से पहले की जाती है, है ना। तो दोस्तों आइए समझते हैं कि आपको ये करवा चौथ की पूजा विधि कैसे करनी है, इसकी पूजन कैसे करनी है। देखिए सबसे पहली चीज़, आपके घर में जहाँ पर भगवान जी वाला स्थान हो वहाँ पर आप लोगों को चौकी लगानी है, ठीक है, क्योंकि वहीं पर जो है आप लोगों को सारी चीज़ें रखना पड़ेगा। तो करवा चौथ की पूजा के लिए सबसे पहले आप अपने घर में जो भी पूजनीय वाला स्थान हो, भगवान वाला स्थान हो, वहाँ पर एक चौकी बिछाकर उसके ऊपर लाल कपड़ा बिछा दीजिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद दोस्तों करवा माता की फोटो आती है जो कि आप लोग पहले से लाकर रख लिए होंगे। तो आप लोगों को करवा माता की जो तस्वीर वगैरह या फोटो वगैरह जो भी चीज़ लेकर आए हुए हैं आप उन्हें जो है अपने सामने इसी चौकी के ऊपर लाल कपड़े के ऊपर विराजित कर दीजिएगा। उसके बाद इन करवा माता को जो है आप लोग ऊपर से चुनरी भी उड़ा दीजिएगा। उसके बाद में दोस्तों आप लोगों को जो है यहाँ पर कलश स्थापना यहाँ पर करनी होती है। अगर आपके यहाँ कलश स्थापना होती है तो आप कलश स्थापना कर दीजिएगा। कलश स्थापना करने के लिए पहले थोड़े से चावल लेने हैं आप लोगों को, इसी चौकी के ऊपर कहीं पर एक साइड में रख दें हैं और उसके ऊपर फिर जो है आपको एक कलश लेना है, जो भी तांबे का जैसा भी आप लोगों के पास कलश हो उसके अंदर जल भरना है। और जल भरने के बाद दोस्तों इसके ऊपर आप लोगों की चावल की कटोरी रखना है, ठीक है। चावल की कटोरी रखने के बाद दोस्तों एक दीपक आपको तैयार करना है और इस दीपक को भी जो है इस कटोरी के ऊपर रख देना है। वो दीपक मिट्टी का होगा और शुद्ध देसी गाय के घी का होगा, है ना। तो जैसा आपके यहाँ दीपक रखा जाता है वैसा दीपक तैयार करके आपको इसी कलश के ऊपर चावल की कटोरी रखकर इस चावल की कटोरी के ऊपर इस दीपक को रख देना है और अपनी कलश की स्थापना जो है वो कर देना है, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों आप लोगों को लेना है करवा। देखो कई जगहों पर दो करवे लिए जाते हैं जो कि दोनों मिट्टी के होते हैं और कई जगह पर एक मिट्टी का करवा लिया जाता है और एक चीनी का करवा लिया जाता है, जिसमें से एक करवा तो आपका होता है और एक करवा होता है पार्वती माता जी का। और अगर आप लोग अकेले इस पूजन को कर रहे हैं तो आप लोगों को पार्वती माता जी का जो मतलब करवा है उसे ज़रूर रखना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले जो आपका करवा है मिट्टी वाला, उस मिट्टी वाले करवे को लीजिए। उस मिट्टी वाले करवे को लेने के बाद आप लोगों को सबसे पहले उसका जो एक नल होता है, जो एक छेद होता है, उसको बंद करना रहता है। तो कई जगहों पर इसे कॉटन के कपड़े से बंद किया जाता है, तो कई जगहों पर सीख से बंद किया जाता है। तो जैसे आपके यहाँ किया जाता है उसे बंद कर दीजिएगा। उसके बाद इसके अंदर आप लोग जल भर दीजिएगा, ठीक है। और जल भरने के बाद दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, तो दोस्तों अब इस मिट्टी के करवे के ऊपर जो है आप लोगों को मोली बांधना है। जैसे आप साइड में बांधते हो ना मोली, तो आप लोगों को इस करवे के ऊपर मोली बांधना है। और मोली बांधने के बाद इस करवे के ऊपर आप लोगों को कुछ मिठाई रखना है। जो भी आपने घर में बनाई हुई हो या बाजार से लाई हुई जो भी मिठाई है वो आप लोगों को इस करवे के ऊपर किसी कटोरी में रख देना है। और इस करवे को जो है फिर करवा माता के साइड में रख देना है। जो करवा माता की आपने फोटो वगैरह रखी हुई है ना, उसी के पास में साइड में जो है इस करवे को रख दीजिएगा। उस करवे का जो नल का मुंह है वो करवा माता के साइड में पास में होना चाहिए, इस बात का आप लोग ध्यान रखिए। करवा माता के तरफ होना चाहिए इस करवा का जो नल का मुंह है वो, है ना, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब उसके बाद में दोस्तों दूसरा करवे की बात करते हैं। जो तो दूसरा जो करवा होता है वो कई जगह मिट्टी का भी लिया जाता है, तो कई जगह चीनी का भी लिया जाता है। तो हम यहाँ पर आपको चीनी का बताते हैं, क्योंकि ये वाला जो करवा होता है ये पार्वती जी का होता है ना। तो भाई जो अकेले पूजन कर रही हैं उनके लिए ये करवा विशेष रूप से होता है। तो आप लोगों को जो है अपना चीनी वाला जो करवा होता है उसको लेना है और उसमें भी आप लोगों को मोली बांधना है। और मोली बांधने के बाद आपको उसके अंदर शील बतासे जो है वो भरने हैं, वो ना हो तो फिर ड्राई फ्रूट्स वगैरह जो होते हैं वो आप लोगों को भरने हैं, ठीक है। और इसे भी दोस्तों आप लोगों को जो है करवा माता के पास में रखना है। तो एक आप लोग तो मतलब करवा माता के एक साइड रख दोगे और दूसरा जो आपका चीनी वाला करवा है वो आप लोग दूसरी साइड रख दोगे, ठीक है। तो भाई इस तरीके से ये दो करवे आप लोगों को करवा माता के एक साइड रखना है और एक दूसरी साइड रखना है। उसके बाद में दोस्तों अब आप लोगों को क्या करना है कि अगर आप लोग अकेले पूजन कर रहे हो ना तो दूसरा वाला करवा पार्वती जी का आप लोगों को ज़रूर रखना है, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों अब आप लोगों को गणेश जी की स्थापना करना है। गणेश जी की स्थापना करने के लिए वहीं चौकी के ऊपर ही थोड़ा सा आप लोगों को गेहूँ लेना है और गेहूँ एक जगह पर करवा माता के सामने ही जो है रखना है और उस गेहूँ के ऊपर फिर आप लोगों को गणेश जी की स्थापना करना है, ठीक है। गणेश जी की स्थापना करने के बाद दोस्तों अब आप लोगों को सभी का शुद्धिकरण करना है। जो भी आपकी सामग्री है, भगवान है, सभी का शुद्धिकरण करना है। उसके लिए आप लोगों को गंगा जल से जो है थोड़ा सा छिड़काव ऐसे ही कर देना है ना। उसके बाद में दोस्तों आप लोगों ने जो करवे के ऊपर दीपक रखा हुआ है ना, क्योंकि एक जगह पर आप लोगों ने मतलब कलश के ऊपर दीपक रखा हुआ है ना, तो उस दीपक को आप लोग अब जला लो, है ना। देखो दीपक को जलाने के बाद अब आप लोगों को क्या करना है, तो अब आप लोगों को यहाँ पर पूजा के लिए सबसे पहले क्या करना है कि थोड़े से गेहूं लेना है और करवा माता के सामने रख देना है। कुछ लोग जो है करवा माता के नीचे भी जो है करवा माता की फोटो के नीचे भी जो है गेहूं को बिछा देते हैं, तो कुछ लोग जो है इन गेहूं को जो है करवा माता के सामने रखते हैं ना। तो आपके यहाँ जैसा होता है वैसे रख देना, पर गेहूं को जो है करवा माता के सामने थोड़ा सा आप लोगों को वहीं चौकी के ऊपर रख देना है। उसके बाद में जो है गणेश जी को जनेऊ आप लोगों को पहनाना है, या जो भी आपकी मोली वगैरह है उनको वस्त्र के रूप में आप लोगों को यहाँ पर देना है, ठीक है। क्योंकि कलश वगैरह को हमने सबको जो है यहाँ पर मोली बांध दी है और जो करवा माता है उनको चुनरी उड़ा दिया। अगर करवा माता को चुनरी नहीं उड़ाई है तो आप लोग उनको, उनके लिए भी जो है ये कलावा जो है वो समर्पित कर सकते हैं। करवा माता को जो आप चुनरी उड़ाओगे वही वो जो नवरात्रि में जो चुनरी चलती है वो उड़ा सकते हो, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों अब आप लोगों को क्या करना है कि रोली से सभी का तिलक करना है, जितनी भी आपकी सामग्री है पूजन की सभी का रोली अक्षत से तिलक करना है, रोली लगाना है और अक्षत लगाना है। उसके बाद में अपना खुद का भी जो है तिलक करना है, पहले भगवानों का तिलक करना है, उसके बाद अपना तिलक करना है। उसके बाद में दोस्तों आपकी जो करवा माता है, करवा माता को आपको सोलह श्रृंगार की जो सामग्री होती है वो मतलब समर्पित करना है, या आप पहले से तैयार करके रख लोगे, है ना। तो करवा माता को जो सोलह श्रृंगार की सामग्री है वह उस चौकी के ऊपर समर्पित कर दो, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों भोग लगाइए। देखिए भोग जो आप लोग घर पर बनाएंगे वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, बाकी बाज़ार का भी आप लोग ले सकते हैं, पर घर पर बना हुआ भोग ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो जो भी आपका भोग है वो करवा माता को लगाइएगा और जो आपका करवा है उसके ऊपर भी भोग ज़रूर रखिएगा, क्योंकि ये चंद्रदेव के लिए जो है ये भोग यहाँ पर रहेगा। उसके बाद में दोस्तों जो ऋतुफल अभी इस समय चल रहे हैं वो ऋतुफल भी आप लोगों को लेना है। विशेष रूप से जो सिंघाड़े होते हैं वो ज़रूर समर्पित कर दीजिएगा आप लोग जो है, और जो भी ऋतुफल है वो समर्पित कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों एक लोटा जल अलग से लेना है आप लोगों को और इस जल को जो है उसी चौकी के ऊपर अपने सामने रख लेना है, क्योंकि इसी जल से आप लोग यहाँ पर कथा भी सुनने वाले हो, है ना। उसके बाद में दोस्तों दक्षिणा जो भी होती है वो आप लोग रख लीजिएगा। और वायने के लिए दोस्तों जो साड़ी या सूट जो भी आप लोग ले रहे हैं वो पहले से तैयार रखिएगा और उसके ऊपर कुछ श्रृंगार का सामान भी ज़रूर रखिएगा, ठीक है। अगर आप श्रृंगार का सामान अलग से लेकर नहीं आए हैं तो जो आपने माता को श्रृंगार का सामान लिया मतलब चढ़ाया हुआ है उसी में से कुछ श्रृंगार का सामान ले लें, ठीक है। पर जो आपने वायने के लिए जो है यहाँ पर साड़ी सूट वगैरह जो भी रखा हुआ है उसके साथ में श्रृंगार का सामान अवश्य होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों अब आप लोगों को क्या करना है कि आपने जो अभी जल भरा हुआ है एक लोटे में, उस जल से जो है आप, आप लोगों को कथा सुनना है। देखिए कथा जो है हम आप लोगों को बाद में बता देंगे, अगर आप लोग कहेंगे कि भैया कथा भी अपलोड करो तो हम कथा भी ज़रूर डालेंगे, तो आप लोग उस समय कथा सुन लीजिएगा। पर हम आपको अभी बता देते हैं कि आप लोग जो है इस जल को अपने सामने कथा रखकर जो है सुन लीजिएगा, ठीक है। कथा आप लोग वहाँ पर बैठकर भी अकेले में भी सुन सकते हैं और अपनी सखियों के साथ में भी कथा बैठकर सुन सकते हैं ना। कथा सुनने के बाद, कथा सुनने के लिए दोस्तों सबसे पहली चीज़ ध्यान रखिएगा कि अपने हाथ में जो है आप लोगों को गेहूँ या चावल के दाने ज़रूर रखने हैं। गेहूँ या चावल के दाने सात या ग्यारह आप लोग रख सकते हो, है ना। या तो सात गेहूं के दाने रख सकते हो या ग्यारह गेहूं के दाने रख सकते हो, चावल भी रख सकते हो, सात भी रख सकते हो और ग्यारह भी रख सकते हो, है ना। तो इन्हें अपने हाथ में रखकर जो है यहाँ पर आप लोग कथा सुनिएगा। और जैसी आपकी कथा पूरी हो जाती है तो कथा पूरी होने हो जाने के बाद जो आपने सीधे हाथ के दिले में अपने दाने रखे हुए हैं सात या ग्यारह, तो इनमें से कुछ दाने तो आप अपने जल पात्र के अंदर डाल दो, है ना। जो आपने जल अभी अपने सामने रखा हुआ है, है ना, तो जो आपने आखिरी में भरा हुआ था एक लोटा जल उसके अंदर डाल दो, और जो कुछ बाकी के आपके बचे हुए दाने हैं वो आप अपने पल्लू में बांध दो, ठीक है। क्योंकि जो पल्लू में बंधे हुए हमारे जो दाने हैं यह हमें चंद्रमा को अर्घ देते समय जो है काम आने वाले हैं, है ना। इसी के साथ में दोस्तों जो आप लोग पूजन के समय छलनी का प्रयोग करोगे उस छलनी को भी आप लोग पहले से तैयार करके रख लो। अगर नहीं लेकर आए हुए तो वो भी ठीक है, और अगर पिछले साल की पूजन की छलनी रखी हुई है तो वो भी ठीक है, है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पिछले साल की में कोई दिक्कत है तो नहीं लेकर आ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो आप लोगों की जो छलनी है वो भी आप लोगों को इस पूजन वाले स्थान पर रखना है, है ना। उसके बाद में दोस्तों अब बारी आती है आरती की। तो आप लोग जो है अपना कपूर जला लीजिएगा, आरती की जो भी थाली वगैरह है उसे तैयार करके अपनी थाली के अंदर कपूर जलाकर आरती कीजिएगा। आरती किसकी करोगे? देखो आरती आप लोग जो है विशेष रूप से करवा माता की करोगे या पार्वती मैया की करोगे। और अगर आपको आरती वगैरह नहीं आती है तो आप लोग क्या कीजिए कि अपनी आरती की थाली को भगवान के सामने कम से कम सात बार जो है उनके सामने घुमा दीजिएगा, ठीक है। वो भी एक आरती का ही रूप होता है। अगर आप आरती नहीं कर रहे हैं तो सात बार कम से कम जो है आप लोगों को इस आरती को मतलब अपना कपूर जलाकर जो है करवा माता के सामने घुमा देना है, है ना। उसके बाद में दोस्तों आप लोगों को करवा माता से हाथ जोड़कर अपनी पति की लंबी उम्र के लिए कामना करना है। उसके बाद में दोस्तों अब आप लोगों को करवे के जो है फेरे लेना है, ठीक है। फेरे कैसे लेना है? देखो अगर आप लोग अकेले हो तो भाई आप लोगों को फेरे कैसे लेना है, पार्वती मैया जी के साथ में लेना है, क्योंकि एक करवा जो है वो चीनी वाला पार्वती मैया जी का है ना। तो अकेले हो तो भाई आप लोगों को जो है करवे के यहाँ पर फेरे लेना है। फेरे लेने के लिए क्या करोगे कि अपने हाथों को क्रॉस में बना लो, मतलब कि जिस जगह पर पार्वती मैया का करवा है उसे अपने सीधे हाथ की हथेली में मतलब साइड में पकड़ लो, और जो आपका करवा है उसे अपने उल्टे हाथ की हथेली में पकड़ लो, मतलब ऐसे अभी क्रॉस बना लो अपने हाथों से। और क्रॉस बनाकर दोस्तों क्या करना है आप लोगों को, एक बार इस करवे को आप मतलब एक बार आप पार्वती जी के करवे को आपको अपनी जगह पर रखना है और अपने वाले मिट्टी वाले करवे को पार्वती जी की वाली जगह पर रखना है। फिर अपने करवे को पार्वती वाली जी वाली जगह पर रखना है और पार्वती जी वाले करवे को अपनी जगह पर रखना है। ऐसे ही आप लोगों को सात बार करना है क्रॉस बनाकर, है ना। जैसे हमने आपको बताया क्रॉस बनाना है पहले आप लोगों को, तो आपको अपने सीधे हाथ के लिए से तो पार्वती जी का पकड़ना है जो मतलब कलश है या जो करवा है उसको, और अपना वाला जो है वो आपको उल्टे हाथ से पकड़ना है। इसी तरीके से क्रॉस बनाकर सात बार आप लोगों को जो है इधर से उधर करना है ना। तो आप लोग जिस समय ये सात बार फेरे ले रहे हो तो उस समय आप लोगों को एक बात और बोलना है, मतलब हर बार एक बार जैसे आपने फेरा लिया तो आप लोग बोलोगे सुहाग पार्वती माता सुहाग दे, है ना। तो आप लोगों को जैसे एक बार आपने फेरा लिया तो सुहाग पार्वती माता सुहाग दे ऐसा बोलोगे, फिर दूसरी बार आपने इधर उधर किया तो भाई फिर से बोलोगे सुहाग पार्वती माता सुहाग दे। इसी तरीके से आप लोगों को सात बार बोलना है और सात बार अपने करवे को इधर से उधर करना है। अब जिस जगह पर आपका करवा रखा हुआ होगा जब सातवीं बार आप लोग करोगे तो उस जगह पर पार्वती मैया जी का करवा आ जाएगा, और जहां पर पार्वती मैया जी का करवा रखा होगा वहां पर आपका करवा जाएगा। इस तरीके से आपके जो करवे हैं वो बदल जाएंगे ये सात बार इधर उधर फेरे करने के बाद, है ना। इसी के साथ में दोस्तों अलग से भी जो है आप लोगों को क्या करना है कि पार्वती मैया वाला जो करवा है उसको जो है मतलब करवा माता के पास जो है ले जा ले जाकर सात बार आप लोगों को क्या बोलना है, पार्वती माता सुहाग दे, पार्वती माता सुहाग दे। अगर ये चीज़ आपके यहाँ होती है तो आपको करना है, अन्यथा इसको छोड़ देना है ना। अब इसके बाद में दोस्तों अब जो आपका अगला कार्य होता है वो ये होता है कि आपने जो जल का लोटा भरा हुआ था उस जल के लोटे से आपको चंद्रमा को अर्घ देना होता है ना। अब देखो यही जल से जो है कुछ लोग सुबह अर्घ देते हैं तो कुछ लोग जो है चंद्रमा को यहाँ पर अर्घ देते हैं। तो आपके यहाँ इस जल के लोटे से जिसको अर्घ दिया जाता है आपको वैसे जो है अर्घ देना है ना। तो चंद्रमा को दिया जाता है तो चंद्रमा को देना है, मतलब जब आप लोग पूजा करते हो ना उसी पूजा के बाद जो है ये अर्घ दिया जाता है। तो सुबह पूजा कर रहे हो तो सुबह अर्घ देना, और शाम के समय रात्रि में पूजा कर रहे हो तो उस समय अर्घ देना है ना। तो दोस्तों अब आपका जो करवा है जिसके अंदर आपने जल भरा हुआ है उस करवे से आप लोगों को चंद्रमा को अर्घ देना है। कब दोगे चंद्रमा को अर्घ? तभी दोगे जब चंद्रमा जो है करवा चौथ के दिन निकल जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों ने उस करवे के ऊपर मिठाई भी रखी होगी, उस मिठाई से आप लोगों को चंद्रमा को जिमाना है, है ना। मतलब एक तरीके से आप लोगों को भोग लगाना है ना। पर ये जो हमने आपको चीज़ें बताई हैं ये आपको तब करना है जब चंद्रमा निकल जाए, है ना। पूजा के बाद वाली अब ये चीज़ें हम आपको बता रहे हैं ना। तो ये चीज़ें आप लोग करना है। जल से आप लोगों को उस करवे वाले जल से जो है चंद्रमा को अर्घ देना है। साथ ही में जो मिठाई वगैरह रखी हुई थी उसको जो है आप लोगों को चंद्रमा को उससे जिमाना है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों जो आपकी सुहाग की सामग्री है और जो भी आपने दक्षिणा वगैरह रखी हुई है वह पहले से चढ़ा दीजिएगा। तो जो आपकी सुहाग की सामग्री है, दक्षिणा वगैरह है, उसे बायने के रूप में आप लोगों को उठा लेना है। बायने के रूप में उठाने के लिए अपने हाथ में जल लेकर दो बार आप लोगों को जो है अपने ऊपर से मतलब साइड में दो बार फेर लेना है। उसके बाद में आप लोगों की जो सामग्री है, दक्षिणा वगैरह या सुहाग की सामग्री, उसको उठा लेना है। क्योंकि ये जो सामग्री होती है यह हम अपने घर की बड़ी जो सास होती है उनको देते हैं। जिनकी सास नहीं होती है वो अपनी जो ननंद होती है, जेठानी होती है, उनको देती हैं। और अगर ये भी नहीं है तो भाई फिर किसी पंडित के घर पर पंडितायन जी को जो है ये बायने दिया जाता है, ठीक है। पर इसको देना ज़रूरी होता है, इस बात का भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अगर आपने एक ही जगह बायना रखा हुआ है तो आप लोग मात्र ये करें कि उस बायने में से कुछ सामग्री सुहाग की अपने लिए भी बचा लें, ठीक है। तो इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है। अगर आप लोगों ने दो जगह बायना रखा हुआ है तो फिर एक बायना जो है आप लोग जिसको देना चाहते हैं सास वगैरह को, आप उनको दीजिए और एक बायना अपने लिए यहाँ पर बचा बचा लीजिए, ठीक है। जो इसमें सुहाग की सामग्री जो है वो होती है ना। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर पूजन करनी है। और जो भी अब आपके यहाँ चंद्रमा निकलने के बाद आप अपने पतिदेव की पूजन करती हैं, जैसे भी पूजन करती हैं आप वैसे ही कीजिएगा। तो ये हमने आपको सारी पूजन विधि बता दी है जो कि चंद्रमा निकलने से पहले की जाती है। इसके अलावा आप अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न है इस करवा चौथ की पूजा विधि को लेकर तो उसे आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। जो लोग पहली बार करवा चौथ का व्रत रख रहे हैं प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और आपके मन में जो भी प्रश्न है वो भी आप हमसे पूछ सकते हैं। ज़्यादा जानकारी आप लोग हमारी वेबसाइट भोलेनाथ भक्ति डॉट कॉम पर जाकर भी ये सारी जानकारियों को पढ़ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, जय भोले बाबा, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।